तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है ELECTRICAL CLUB पर। आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ UPPCL JE से जेई और AE से रिलेटेड, और इस वीडियो में मैं काफ़ी कुछ कवर करने वाला हूँ, जैसे कि आपका एग्ज़ाम कब होगा यूपीपीसीएल का, इसी के साथ कहाँ होगा एग्ज़ाम। आपका पूरे यूपी में इसके एग्ज़ाम नहीं होता है, कुछ चार पाँच सेंटर है वहीं पर इसका एग्ज़ाम होता है। किस बेसिस पर होगा, ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा, और इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट आने वाले हैं, ये सारा कुछ इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, यदि मैं बात करूं नोटिफिकेशन के अनुसार तो जनवरी के सेकंड या फिर थर्ड वीक में आपका UPPCL JE और AE का एग्ज़ाम होना था, लेकिन अब वो पोस्टपोन कर दिया जाएगा। उसके एग्ज़ाम जो है उसकी तारीख को आगे बढ़ा दिया जाएगा। इसके पीछे कई सारे कारण हैं, जैसा कि एकेटीयू ने 1 जनवरी से अपना बीटेक का एग्ज़ाम कराना निश्चित किया है और पॉलिटेक्निक की भी अभी हाल ही में स्कीम आ चुकी है, 20 जनवरी से उसका भी पेपर है फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर का। इसके अलावा इसका दूसरा भी कारण है, वो बढ़ता है कोरोना। इसका नया वेरिएंट आया है ओमिक्रॉन, जो कि काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। इस वजह से योगी आदित्यनाथ ने रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू लगा दिया है पूरे यूपी में। तो इन दोनों कारणों से आपका एग्ज़ाम जो है वो आगे बढ़ भी सकता है और नहीं भी, ये अभी कंफर्म नहीं हुआ है। लेकिन जिस प्रकार से अभी पॉलिटेक्निक के एग्ज़ाम होना है और बीटेक के, उस हिसाब से आपके एग्ज़ाम जो है यूपीपीसीएल का वो आगे बढ़ सकता है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट, तो आप लोगों का कहाँ कहाँ जा सकता है सेंटर। तो सबसे पहला आता है इलाहाबाद और इसी के साथ आता है गोरखपुर और कानपुर। ऐसे ही एक दो और सेंटर हैं, ये पूरे यूपी में चार पांच जगह ही आप लोगों को यूपीपीसीएल के एग्ज़ाम होता है। तो अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है कि किस बेसिस पर होंगे, तो ये ऑनलाइन आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं, जिसे कंप्यूटर बेस्ड भी कहते हैं। तो गाइस अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं सब्जेक्ट की, कि कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं। तो नंबर एक है जनरल ऑफ इंजीनियरिंग, इसके बाद सेकंड है जनरल अवेयरनेस, थर्ड है रीजनिंग और फोर्थ है हिंदी। इसमें से जो जनरल ऑफ इंजीनियरिंग है वो आता है पूरा डेढ़ सौ नंबर का। इसके अलावा रीजनिंग बीस नंबर की, जनरल अवेयरनेस बीस नंबर का और दस नंबर का हिंदी। टोटल 200 नंबर का होता है पेपर और टाइमिंग इसकी रहती है तीन घंटे। तो गाइस अगर बात करें जनरल ऑफ इंजीनियरिंग की, तो इसके अंदर कई सारे सब्जेक्ट आते हैं जो कि आपने डिप्लोमा में पूरे पढ़े हुए हैं। ये सारे सब्जेक्ट आपके जनरल ऑफ इंजीनियरिंग में आते हैं। इसके बाद आता है रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस, तो इसके अंदर भी कई सारे टॉपिक्स हैं।
तो इसको हम देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको पुराना पेपर पिछले साल का सॉल्व करना है तो आप हमारे टेलीग्राम या फिर व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाइए, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी। तो वहाँ हम आप लोगों को पेपर अपलोड कर देंगे, तो वो पेपर आप लोग सॉल्व कर लीजिए। उससे आप लोगों को एग्ज़ाम का पैटर्न पता चल जाएगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं। जैसे कि पिछले पेपर में आपने देखा होगा तो उसमें पीएलसी, माइक्रो कंट्रोलर, स्काडा और थोड़ा सा कंप्यूटर वगैरह ऐड कर दिया गया है। और इस बार यदि आप देखें Syllabus, तो Syllabus UPPCL कभी भी अपलोड नहीं करता है और जब नए नए एग्ज़ाम आते हैं तो उसी के अनुसार वो पेपर में नए नए सब्जेक्ट उठाता है। तो इस बार कौन-कौन से सब्जेक्ट आ सकते हैं, पिछले वाले आप देखिएगा पिछले पेपर, तो उसमें बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ज़्यादा पूछा जाता था, इसके अलावा मशीन और इलेक्ट्रॉनिक्स, लेकिन ये धीरे-धीरे कम किया जा रहा है। और नए नए जो सब्जेक्ट हैं जैसे माइक्रो कंट्रोलर हो गया और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया और कंप्यूटर हो गया, इसके बारे में ज़्यादा पूछ रहा है। तो इसके बारे में हम आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे पूरी डिटेल से, जितने भी सब्जेक्ट हैं पूरा Syllabus आप लोग को बताएंगे। तो गाइस यदि चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों की ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो कमेंट भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।